तो दोस्तो आज की इस वीडियो में भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कुछ ऐसे ही गैजट्स के बारे में जुनको इस्तेमाल करके आप काफी सारी काम को असान बना सकते हैं वहीं हम लोग जानेंगे कुछ ऐसी नई टेकनलोजीस के बारे में जो की काफी ज़दा सर्पाइजिंग लगेंगी आपको तो चले चलते हैं आपने पहले गैजट के ओर दोस्तो अगर आप ट्रैवल करते हैं तो आपको ये गैजट काफी ज़दा पसंद आएगा अकसर ऐसा देखा जाता है कि आप के लिए हर जगे गर्म खाना एवलेवल नहीं होता और कभी-कभी तो कुछ जगे ऐसी भी होती हैं जहां पर आपको खाना ही नहीं मिलता तो दोस्तो उसमें इस्तिमाल कर सकते हैं आप इस तरीके के गैजट को दोस्तो वैसे तो ये एक फ्लेमलेस फूड हीटर होता है लेकिन आगर आप चाहें तो इसकी मदद से आसानी से खाना भी बना सकते हैं जैसे कि नूडल्स, मैगी, पोहा ये सब बहुती आसानी से बनाया जा सकता है इसकी मदद से वहीं दोस्तो इसको इस्तेमाल करना भी बहुत आसान होता है आप इसमें आसानी से पानी की मदद से चीज़ों को गर्म रख सकते हैं वहीं आप चाहें तो इसमें चाय भी बना पाएंगे इस packet में exothermic chemical का इस्तेमाल किया जाता है जो कि पानी के संपर्क में आने पर गर्म होने लगता है जो कि आपके खाने को गर्म करने में आपकी मदद करेगा दोस्तो ये packet काफी सारी layers में होता है जिसकी वज़य से ये chemical आपके खाने के touch में बिल्कुल नहीं आता और non-toxic होने की वज़े से ये पूरी तरीके से safe भी रहता है तो इस तरीके का gadget काफी ज़्यादा useful हो जाता है अगर आप भी कहीं जा रहे हों तो इसे अपने साथ ले जाना मत भूलेगा Neck Fit दोस्तो आप जो gadget मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो आपको बेहत पसंद आएगा क्योंकि अगर आप swimming करते हैं या कहीं बीश पर घूमने जाते हैं तो आप हर समय sleepers का इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि वो काफी ज़्यादा uncomfortable feel कराती है तो दोस्तो इसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीकी का gadget जो की खास तोर पर आपके पैरो के comfort को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है एक sticker की तरह दिखने वाला इस gadget को आप अपने पैरो पर शिफका लेते हैं जिसके बाद आपको sleepers पहनने की जरुवत नहीं परती साथी आप इसको पहन कर किसी भी surface में move कर सकते हैं यही नहीं आप इसे पहन कर swimming का भी मज़ा ले पाएंगे दोस्तो यह gadget काफी सारे colors और designs में भी available है जिसे कि आप अपने पसंद के हिसाब से चुन सकते हैं हाला कि यह use and throw होता है लेकिन अगर आप चाहें तो घर में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे कि आपके पैर गंदे ना हो वैसे तो हम लोग freezers में ice trace का इस्तेमाल करते हैं बर्फ जमाने के लिए लेकिन उनको खाली करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है और ऐसे में अगर आपको काफी ज़्यादा बर्फ की जरुवत हो तो आपके पस limited quantity ही होती है उन trace की साथ ही अगर आप ज़्यादा trace को फ्रीजर में रखेंगे तो भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है तो दोस्तो इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं आप इस खास gadget का दोस्तो ये एक rubber based gadget होता है जिसमें आप आसानी से पानी को भर के बर्फ जमा सकते हैं साथ ही इसमें लगे plastic can को आठा कर आप आसानी से उससे बर्फ भी निकाल पाएंगे और आपके फ्रीजर में कोई खास ज़्यादा जगे भी नहीं लेता ये gadget और दोस्तो रबर का बना होने की वज़े से इसमें आइस काफी ज़दा तेजी से जमती है जिससे कि आप इसे बार-बार इस्तिमाल कर पाएंगे वहीं आप इसका इस्तिमाल ना सिर्फ जमाने में बलकि आपनी bottles को ठंडा रखने के लिए भी कर सकते हैं क्योंकि इसके design को इस तरीके से बनाया गया है कि इसमें आप किसी भी टाइप की bottle या can को रख पाएंगे जो कि बर्फ के contact में आकर ठंडा रहेगा तो दोस्तो इस तरीके का gadget काफी ज़दा multitasking और useful हो जाता है आपके लिए Magpad Magnetic Tool Holder दोस्तो अगर आपको mechanical field में काफी ज़दा काम करना पड़ता है तो ये gadget आपको काफी ज़दा पसंद आएगा क्योंकि ऐसे काफी सारे tools होते हैं जिने आप अपने हातों में एक साथ नहीं पकड़ सकते ऐसी situation में ये magnetic pad आप कहीं भी चिपका देते हैं जिसके बाद ये आपके tools के लिए एक holder की तरह काम करता है जहां पर आप किसी भी तरीके के tool को इसमें रखकर आसानी से काम कर पाएंगे वहीं दोस्तों ये काफी ज़्यादा durable और scratch proof होता है जिससे कि आप किसी भी जगह पर इसे लगा सकते हैं इस magnetic pad की खास बात ये भी होती है कि आप आसानी से उसे किसी भी surface पर लगा सकते हैं और हटा भी सकते हैं यानि कि powerful magnets लगे होने के बाब जूद भी इसे हटाना बहुत ज़्यादा आसान होता है तो दोस्तों इस तरीके का gadget टेकनिकल लोगों के लिए काफी ज़्यादा useful हो जाता है दोस्तों अक्सर हमारी daily life में हमें चोटी मोटी चोटे तो लगती ही रहती है लेकिन अगर ऐसे में कोई cut लग जाए तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है bleeding को रोकना वैसे तो इसके लिए लोग bandage का इस्तिमाल करते हैं लेकिन वो उतने ज़्यादा कारगर नहीं होते वो आपके चोटी घाओ के लिए तो ठीक होते हैं लेकिन बड़े cut में वो कोई काम नहीं आते तो दोस्तों इसके लिए खास तोरपा बनाया गया है इस zip stick को इसकी मदब से आप आसानी से उस cut पर इसे लगा कर उसे lock कर सकते हैं इसे इस्तेमाल करना बेहत आसान होता है आप बस हलका सा घाओ को साफ करने के बाद उसमें आसानी से इसे set कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरीकी का gadget भले ही देखने में छोटा लग रहा हो लेकिन काफी ज़्यादा useful हो जाता है आपके fasted box में टेक टेट्स दोस्तों टेकनलोजी समय के सासा काफी तेजी से आगे बढ़ती जा रही है ऐसे में आप अपने daily lifestyle में भी काफी सारे नए-नए गैजट्स देखते होंगे लेकिन अगर बात करी जाए आपके fitness की तो normally तो आपके fitness के लिए fitness watches एवलेवल हैं लेकिन दोस्तों आप जो गैजट मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो आपको काफी ज़्यादा surprising लगेगा दोस्तों ये एक electric tattoo होता है जो कि आप अपनी body पर एक normal tattoo की ही तरह लगा सकते हैं तेकिन ये आपके body वाले normal tattoo से कहीं ज़्यादा advance होता है ये आपके एक fitness tracker की तरह काम करता है जहां पर ये step counter, calorie burning और भी काफी सारे features के साथ आता है आप इसे अपने mobile phone app से connect कर सकते हैं जिसके ये आपको body से related काफी सारी information available कराएगा यही नहीं ये आपके लिए एक personal storage की तरह भी काम करता है आप चाहें तो आप इसमें अपने ID बगरा को भी store कर सकते हैं तो दोस्तों बच्पन में तो आपने काफी सारे tattoos इस्तेमाल किये होंगे लेकिन ये इस तरीके का tattoo साइद आपन यकीनन काफी ज़दा interesting लगेगा आजकल के songs को तो आपने सुना ही होगा इनकी problem ये होती है कि आधिक तक songs के lyrics आपको समझ में ही नहीं आती हैं तो इस problem को ध्यान में रखते हुए खासतोर पर बनाया गया है इस speaker को जो की play किये गए songs के lyrics को अपनी screen पर दिखाता है इसे इस music lovers को तो पसंद आता ही है लेकिन ये आपके लिए एक decorative gadget का भी काम करता है आप अगर चाहें तो इसका इस्तेमाल room के decoration में भी कर सकते हैं जो कि आपके room को काफी ज़्यादा high tech look देता है तो दोस्तों अगर आप भी एक speaker खरीदने का mood बना रहे हो और music का काफी ज़्यादा श होता है आपके लिए दोस्तों किचन में काम करते करते अक्सर हम लोग के हाथ में चाकू से कट लग जाते हैं जो कि काफी ज़्यादा painful होते हैं और साथ ही हमारे काम को भी पूरी तरीके से बंद कर देते हैं तो आपके साथ भी यकीनन ये हुआ होगा और आप भी इससे आरदार और जार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता और काफी ज़दा ड्यूरेबल होने की वज़े से आप इसे एक लंबे समय तक इस्तिमाल कर सकते हैं तो इस तरीके के गलफ्स काफी ज़दा यूसफुल हो जाते हैं आपके कीचन में तो इस तरीके के अमेजिंग के लिए एक लाइक तो बनता है